Hello everyone, welcome to YT study. दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे books and authors के बारे में। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। जैसा कि आप सभी जानते हैं, books and authors से संबंधित आपके किसी भी एग्जाम में कोई ना कोई क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है। तो इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं अप्रैल से लेकर October 2020 तक सभी इंपॉर्टेंट बुक्स के बारे में जो पब्लिश की गई हैं या फिर कोई भी बुक जो चर्चा में रही है। अगर वो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है तो उन सभी को हम इस वीडियो में देखेंगे। यहाँ पर आपको बता दूं, इस वीडियो के अंदर हम लोग टोटल 40 बुक्स के बारे में देखने वाले हैं और वीडियो के लास्ट में हम लोग 20 मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज भी देखेंगे। तो पूरा वीडियो आप सभी को ध्यान से देखना है क्योंकि कई सारी इंपॉर्टेंट बुक्स लिखी गई हैं जो आपके आगामी परीक्षाओं में पूछी जा सकती हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो सबसे पहली बुक है shuttling to the top, the story of PV Sindhu. दोस्तों पीवी सिंधु जैसा कि आप सभी जानते हैं ये भारत की फेमस बैडमिंटन खिलाड़ी हैं। तो इनके जीवन पर यह बुक लिखी गई है। इनके बचपन से लेकर वर्ल्ड चैंपियन बनने तक का इनका जो सफ़र है उसके बारे में इस बुक में लिखा गया है। तो इस पुस्तक को एक खेल से जुड़े पत्रकार ने लिखा है जिनका नाम है वी कृष्णस्वामी। वी कृष्णस्वामी, इन्होंने पीवी सिंधु के जीवन पर इस पुस्तक को लिखा है shuttling to the top, the story of PV Sindhu. अब इसके बाद दोस्तों नेक्स्ट बुक है midnight in Chernobyl. Midnight in Chernobyl यह पुस्तक लिखी गई है चेरनोबिल परमाणु दुर्घटना पर जो कि 1986 में यूक्रेन में हुई थी और इसके कारण यूक्रेन के आसपास के सभी देश इससे प्रभावित हुए थे। तो इसी घटना पर यह बुक लिखी गई है मिडनाइट इन चेरनोबिल। तो इस पुस्तक को लिखा है इंग्लैंड के लेखक एडम हिगिनबोटम ने। एडम हिगिनबोटम इन्होंने इस बुक को 2019 में ही लिखा था, लेकिन इस बुक को एक पुरस्कार मिला है जिसके कारण यह बुक न्यूज़ में थी। तो इसको पुरस्कार मिला है अमेरिका में विलियम ई कोल्बी पुरस्कार, विलियम ई कोल्बी पुरस्कार। तो इसे आप याद रखिएगा, मिडनाइट इन चेरनोबिल इस पुस्तक को लिखा है एडम हिगिनबोटम ने। अब इसके बाद दोस्तों अगली बुक है professor BB Lal India rediscovered. Professor BB Lal India rediscovered. तो ये जो प्रोफेसर बीबी लाल हैं इन्हीं के ऊपर यह बुक लिखी गई है। ये भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग के महानिदेशक रह चुके हैं। तो भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण में इनके योगदान पर यह बुक लिखी गई है professor BB Lal India rediscovered. तो इस बुक को लिखा है प्रहलाद सिंह पटेल ने। प्रहलाद सिंह पटेल इन्होंने इस बुक को लिखा है और इस बुक का विमोचन किया है भारत के उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू जी ने। तो इसे आप याद रखिएगा। इसके बाद अगली बुक है Wuhan diary. Wuhan diary dispatch from a quarantine city. जैसा कि आप सभी जानते हैं कोरोना वायरस ये चीन के वुहान शहर से सारी दुनिया में फैला है। तो जब शुरुआती में यह वायरस चीन के वुहान शहर में फैला था तो पूरे वुहान शहर में लॉकडाउन लगाया गया था और लोगों को क्वारंटाइन किया गया था। तो उस समय शहर की जो स्थिति थी उसी पर यह बुक लिखी गई है और इस बुक को लिखा है चीनी साहित्यकार फोंग फोंग ने।
इनकी ये बुक है वुहान डायरी। अब इसके बाद अगली बुक है hop on my adventures on boats trains and planes. दोस्तों ये जो बुक है इसको लिखा है रस्किन बॉन्ड ने। ये अंग्रेजी भाषा के एक विश्व प्रसिद्ध भारतीय लेखक हैं। तो इनकी ये बुक है hop on my adventures on boats trains and planes. और दोस्तों इनकी एक और बुक हाल ही में लॉन्च की गई है, इसका नाम है a song of India. A song of India इसको भी लिखा है रस्किन बॉन्ड ने। तो दोनों बुक्स को आप एक साथ ही याद रखिएगा। दोस्तों आप सभी को पूरा वीडियो ध्यान से देखते जाना है, क्योंकि इस वीडियो के लास्ट में हम लोग 20 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करने वाले हैं, तो वहां पर आप सभी किसी भी क्वेश्चन का राइट आंसर आसानी से कर पाएंगे। और दोस्तों अगर आप सबको ये वीडियो पसंद आ रही है तो इसे अभी लाइक करें, और अगर आपने YT STUDY पर पहली बार विजिट किया है तो इसे जरूर सब्सक्राइब करें और उसके बाद बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारी कोई वीडियो आए उसकी लेटेस्ट नोटिफिकेशन आप सभी को सबसे पहले मिले। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। इसके बाद यहाँ पर अगली बुक है legend of Suheldev the king who saved India. Very important book है, यह भारत के एक प्रतापी राजा के ऊपर लिखी गई है जिनका नाम था सुहेल देव। यहाँ पर आप देख सकते हैं सुहेल देव ये 11वीं सदी में श्रावस्ती के राजा थे। इन्होंने महमूद गजनवी, जो कि एक तुर्क आक्रमणकारी था जिसने भारत पर कुल 17 बार आक्रमण किया था, जिसका मेन मकसद था भारत में इस्लाम धर्म को बढ़ाना और भारत को लूटना। इसी कारण महमूद गजनवी ने भारत पर 17 बार आक्रमण किया था। तो इसके बाद जब इसकी मृत्यु हो गई, इसके भांजे ने, जिसका नाम था गाजी सैयद सालार मसूद, इसने 1034 में भारत पर आक्रमण किया था और कई सारे राजाओं को हराया था। इसका भी वही मकसद था, भारत में इस्लाम धर्म को स्थापित करना और भारत को लूटना। तो इसने कई सारे राजाओं को हरा दिया था, लेकिन उस समय जब ये उत्तर प्रदेश के बहराइच जिले में पहुंचा था तो उस समय जो श्रावस्ती के राजा थे यानी कि सुहेल देव, इन्होंने इसको बहराइच के युद्ध में मार गिराया था। और दोस्तों ये जो बहराइच का युद्ध हुआ था इसके लगभग 150 वर्षों तक, यानी कि 150 वर्षों बाद तक भारत में कोई भी विदेशी आक्रमण नहीं हो सके थे, क्योंकि इस युद्ध में तुर्क आक्रमणकारियों की काफी बुरी तरह से हार हुई थी और सब के सब इसमें मारे गए थे। तो ये जो बुक है इसको सुहेल देव के जीवन पर ही लिखा गया है, जिसका नाम है legend of Suheldev the king who saved India. तो इस पुस्तक को लिखा है अमीश त्रिपाठी ने, अमीश त्रिपाठी। अब इसके बाद दोस्तों यहां पर एक उपन्यास है जिसका नाम है अबर्निंग। अबर्निंग नामक इस उपन्यास को लिखा है भारतीय मूल की लेखिका मेघा मजूमदार ने। मेघा मजूमदार, इनकी यह पहली उपन्यास है अबर्निंग। इसमें इन्होंने एक ट्रेन हादसे के बारे में लिखा है। आगे बढ़ते हैं। इसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट बुक है future of higher education 9 mega trends. दोस्तों ये जो बुक लिखी गई है ये कोविड नाइन्टीन के कारण भारत में जो सभी विद्यालय बंद हैं, इसके बाद शिक्षकों और छात्रों के बीच पढ़ाई के नए तरीकों को स्थापित करने के लिए इस बुक को लिखा गया है future of higher education 9 mega trends. इस बुक को लिखा है वी पट्टाभिराम ने। वी पट्टाभिराम ने इन्होंने इस बुक को लिखा है और इस पुस्तक का विमोचन किया है भारत के उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू जी ने।
अब इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये हैं आरबीआई के पूर्व गवर्नर उर्जित पटेल। हाल ही में इन्होंने एक बुक लिखा है जिसका नाम है overdraft saving the Indian saver. Overdraft saving the Indian saver. तो इस पुस्तक को लिखा है उर्जित पटेल ने, जो कि आरबीआई के 24वें गवर्नर रह चुके हैं। तो आपको इस बुक को याद रखना है, वेरी इंपॉर्टेंट है। इसके बाद नेक्स्ट बुक है his holiness the fourteenth Dalai Lama an illustrated biography. यह पुस्तक तिब्बत के धर्मगुरु दलाई लामा के ऊपर लिखी गई है और इस पुस्तक को लिखा है तेंजिंग गेये टेंथॉन ने। तेंजिंग गेये टेंथॉन ये दलाई लामा के प्रमुख सलाहकार रह चुके हैं, तो इन्होंने ही इस बुक को लिखा है his holiness the fourteenth Dalai Lama an illustrated biography. Next book है the spirit of cricket India. The spirit of cricket India very important book है। इसको लिखा है ऑस्ट्रेलियाई क्रिकेट टीम के पूर्व कप्तान स्टीव वॉ ने। इन्होंने इस बुक को लिखा है the spirit of cricket India. इस पुस्तक में इन्होंने भारतीय खिलाड़ियों के बारे में लिखा है और भारत में क्रिकेट को इतना महत्व क्यों दिया जाता है, इसको ग्रामीण क्षेत्रों में भी इतना महत्व दिया जाता है, तो इसके बारे में भी इन्होंने काफ़ी कुछ इसमें लिखा है। तो इनकी यह बुक है the spirit of cricket India. इसके बाद दोस्तों यहाँ पर next and very important book है सूरज कदे मरदा नहीं, यानी कि सूरज कभी भी नहीं मरता। दोस्तों ये जो बुक है ये लिखी गई है भारत के महान स्वतंत्रता सेनानी और क्रांतिकारी ऊधम सिंह पर। ऊधम सिंह इन्होंने जलियांवाला बाग हत्याकांड जो हुआ था सन 1919 में, उस समय पंजाब का जो गवर्नर जनरल था यानी कि माइकल ओ डायर, जिसने जलियांवाला बाग हत्याकांड में गोलियां चलवाई थी, तो इसको मारने के लिए इन्होंने प्लान बनाया था और इस प्लान को पूरा करने के लिए इन्होंने लंदन में जाकर उसको गोली मारी थी। इसके बाद इन्होंने आत्मसमर्पण कर दिया था और 31 जुलाई सन 1940 में इन्हें फांसी दे दी गई थी। तो भारत के क्रांतिकारी ऊधम सिंह, इन्हीं के जीवन पर यह बुक लिखी गई है सूरज कदे मरदा नहीं। इस बुक को लिखा है बलदेव सिंह सदा कर्णम ने। बलदेव सिंह सदा कर्णम। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर एक उपन्यास है जिसका नाम है the end game. The end game इसको लिखा भारतीय लेखक और पूर्व पत्रकार एस हुसैन जैदी ने। एस हुसैन जैदी ये इनकी उपन्यास है the end game. अब इसके बाद दोस्तों यहाँ पर अगली बुक है the pandemic century. The pandemic century इस बुक को लिखा है मार्क होनिंग्सबॉम ने। मार्क होनिंग्सबॉम ये ब्रिटिश जर्नलिस्ट और हिस्टोरियन हैं। इन्होंने इस बुक को लिखा है the pandemic century. इन्होंने इस बुक में पिछले 100 वर्षों में यानी कि 1918 से लेकर जब स्पेनिश फ्लू फैला था उसके बाद 2019 में अब जो कोविड नाइन्टीन महामारी फैली हुई है, इस दौरान 10 ऐसी महामारियों के बारे में लिखा है जिसने मानव जीवन को काफ़ी ज़्यादा प्रभावित किया है। तो इनकी ये बुक है the pandemic century.
अब यहाँ पर आप देख सकते हैं, यह है भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर। हाल ही में इन्होंने अपनी एक बुक लिखी है, इसका नाम है the India way strategies for an uncertain world. The India way strategies for an uncertain world, इसको लिखा है भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर ने। तो इसे आप याद रखिएगा। अब इसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो अगली बुक है इसको लिखा है आरबीआई के पूर्व डिप्टी गवर्नर विरल आचार्य ने। तो इनकी ये बुक है जिसका नाम है quest for restoring financial stability in India. Quest for restoring financial stability in India, इसको लिखा है आरबीआई के पूर्व डिप्टी गवर्नर विरल आचार्य ने। अब इसके बाद दोस्तों यहाँ पर अगली बुक है जो कि एक उपन्यास है, इसका नाम है बर्न्ट शुगर। बर्न्ट शुगर इसको इस साल बुकर प्राइज के नॉमिनेशन लिस्ट में रखा गया है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो ये जो बुक है इसको लिखा है दुबई में रहने वाली भारतीय मूल की लेखिका अवनी दोषी ने। अवनी दोषी, इनकी ये बुक है बर्न्ट शुगर। सियासत में सदस्यता। सियासत में सदस्यता, जैसा कि आप सभी जानते हैं अभी बिहार में चुनाव होने वाले हैं, तो बिहार विधानसभा के जो अध्यक्ष हैं विजय कुमार चौधरी, विजय कुमार चौधरी ये उनकी बुक है और इसका विमोचन किया है बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने। तो इस बुक का नाम है सियासत में सदस्यता। अब इसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो अगली बुक है जिसका नाम है विशेष कोड टू विन, यह पुस्तक लिखी गई है भारतीय बास्केटबॉल खिलाड़ी विशेष भृगुवंशी पर। विशेष भृगुवंशी ये भारत के बास्केटबॉल टीम के कप्तान हैं और इन्हें इस साल 2020 में अर्जुन पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया है। तो इनके करियर से संबंधित इस बुक को लिखा है निरुपमा यादव ने। निरुपमा यादव, इन्होंने इस बुक को लिखा है विशेष कोड टू विन। जैसा कि भारत में क्रिकेट का ही ज़्यादा बोलबाला है, तो ऐसी परिस्थिति में एक बास्केटबॉल खिलाड़ी का कप्तान तक का कैसा सफर रहा, इसके बारे में इन्होंने इस बुक में लिखा है। अब इसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो अगली बुक है जिसका नाम है अमेजिंग अयोध्या। अमेजिंग अयोध्या इस पुस्तक को लिखा गया है अयोध्या शहर के बारे में, उसके इतिहास के बारे में, उससे जुड़े प्रमुख तथ्यों के बारे में यह बुक लिखा है नीना राय ने। नीना राय इनकी यह बुक है अमेजिंग अयोध्या। अब इसके बाद दोस्तों यहाँ पर अगली बुक है जिसका नाम है raw a history of India's covert operations. यह पुस्तक लिखी गई है भारतीय खुफिया विभाग रॉ के संबंध में, इसके काम करने के तरीकों के बारे में और इसमें रॉ के कुछ प्रमुख ऑपरेशंस के बारे में भी लिखा गया है। तो इस पुस्तक को लिखा है यतीश यादव ने। यतीश यादव ने इस पुस्तक को लिखा है raw a history of India's covert operations. अब इसके बाद दोस्तों अगली बुक है, इसका नाम है कनेक्टिंग कम्युनिकेटिंग चेंजिंग। इस बुक को लिखा भारत के उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू जी ने। इनका भारत के उपराष्ट्रपति के रूप में तीन साल का कार्यकाल पूरा हुआ है, तो इसी उपलक्ष्य में तीन साल के अपने कार्यों के बारे में इन्होंने इस बुक में लिखा है कनेक्टिंग कम्युनिकेटिंग चेंजिंग। इस पुस्तक का विमोचन भी इन्होंने ही किया था। तो इसको लिखा एम वेंकैया नायडू जी ने, जो कि भारत के वर्तमान में उपराष्ट्रपति हैं।
अब इसके बाद दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट बुक है our only home a climate appeal to the world. इस पुस्तक को लिखा है तिब्बत के धर्मगुरु दलाई लामा ने, जिनका नाम है तेंजिंग गयात्सो। ये तिब्बत के चौदहवें धर्मगुरु हैं, यानी कि दलाई लामा। तो इन्होंने इस बुक को क्लाइमेट चेंज की समस्या पर लिखा है। तो इस बुक का नाम है our only home a climate appeal to the world. इसके बाद अगली बुक है फुल स्पेक्ट्रम इंडियाज वार्स 1972 टू 2020, यानी कि 1972 से लेकर 2020 तक भारत के जो भी प्रमुख युद्ध हैं या फिर भारतीय सेना के जो भी प्रमुख ऑपरेशन किए गए हैं उन सभी के बारे में इस बुक में लिखा गया है, जिसका नाम है full spectrum India's wars 1972 to 2020। इस बुक को लिखा है अर्जुन सुब्रमण्यम ने। अर्जुन सुब्रमण्यम, इन्होंने इससे पहले एक और बुक लिखी थी। एक्चुअली ये उसी बुक का सेकंड वर्जन है, जो इससे पहली बुक थी उसमें इन्होंने लिखा था 1947 से लेकर 1971 तक। इस दौरान भारत के जो भी प्रमुख युद्ध थे या फिर भारतीय सेना के जो ऑपरेशन थे उसके बारे में इन्होंने लिखा था। तो इस सीरीज की ये इनकी सेकंड बुक है, इसको लिखा है अर्जुन सुब्रमण्यम ने। इसके बाद यहाँ पर एक मोस्ट इंपॉर्टेंट बुक है, इसका नाम है one arranged murder. One arranged murder, इसको लिखा है चेतन भगत ने। भारत के सुप्रसिद्ध लेखक चेतन भगत की यह बुक है जिसका नाम है वन अरेंज्ड मर्डर। तो आपको इसे याद रखना है। अब इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं चेतन भगत की कुछ प्रमुख पुस्तकें यहाँ पर मैंने लिखी है, जिनके बारे में आपके एग्जाम में अक्सर क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जैसे कि five point someone, half girlfriend, the three mistakes of my life, two states, इसके अलावा यहाँ पर है the girl in room 105, और इसके बाद यहाँ पर लास्ट में है one night at the call centre. दोस्तों इनसे संबंधित आपके एग्जाम में कई बार क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो इन्हें आप याद रख सकते हैं। अब इसके बाद दोस्तों यहाँ पर अगली बुक है, इसका नाम है India tomorrow. India tomorrow conversation with the next generation of political leaders. दोस्तों ये जो पुस्तक है इसमें भारत के 50 से कम आयु के जो युवा राजनेता हैं उनके साक्षात्कार पर यह पुस्तक आधारित है, जैसे कि प्रियंका गांधी, अखिलेश यादव, राहुल गांधी, इस तरह से और भी। तो इस पुस्तक को लिखा है प्रदीप छिब्बर ने। प्रदीप छिब्बर ये कैलिफोर्निया विश्वविद्यालय में प्रोफेसर हैं। तो इनकी यह बुक है India tomorrow conversations with the next generation of political leaders. इसके बाद अगली बुक है cricket Drona. Cricket Drona for a love of Basu Paranjpe. दोस्तों ये जो बुक है ये बासु परांजपे पर लिखी गई है, जो कि एक क्रिकेट कोच थे और ये भारत में सचिन तेंदुलकर जैसे कई प्रमुख खिलाड़ियों के कोच रह चुके थे। तो इस बुक को लिखा है इनके बेटे जतिन परांजपे ने। जतिन परांजपे, इन्होंने इस बुक को लिखा है cricket Drona for a love of Basu Paranjpe. इसके बाद यहां पर अगली बुक है the big thoughts of little love. इसको लिखा है बॉलीवुड एक्टर करण जौहर ने।
अब इसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो अगली बुक है जिसका नाम है the little book of green nudges. The little book of green nudges इसको यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम की तरफ से लॉन्च किया गया है। यह पुस्तक दुनिया भर के सभी स्टूडेंट्स के लिए है ताकि वो पर्यावरण के प्रति जागरूक हो सकें और इसका मेन मकसद है कि वो अपने जीवन में हरियाली भरा जीवन अपनाएं, यानी कि वो पेड़ पौधे लगाएं और पर्यावरण को बचाएं। तो इसके लिए यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम की तरफ से ये बुक लॉन्च की गई है, the little book of green nudges. चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब इसके बाद यहाँ पर अगली बुक है लेटेस्ट ड्रीम। लेटेस्ट ड्रीम इस बुक को लिखा है पोप फ्रांसिस ने। दोस्तों ये जो पोप होते हैं ये दुनिया के सबसे छोटे देश वेटिकन सिटी के राष्ट्राध्यक्ष होते हैं और दुनिया के विभिन्न हिस्सों में फैले जो कैथोलिक ईसाई हैं उनके आध्यात्मिक नेता होते हैं। तो इनको कहा जाता है पोप फ्रांसिस। इन्होंने इस बुक को लिखा है लेटेस्ट ड्रीम। अब इसके बाद दोस्तों यहाँ पर अगली बुक है the Commonwealth of cricket. The Commonwealth of cricket इस पुस्तक को लिखा भारत के प्रसिद्ध इतिहासकार, पत्रकार और लेखक रामचंद्र गुहा ने। इस पुस्तक में इन्होंने अपने जीवन भर में इनके क्रिकेट से संबंधित जो अनुभव हैं उसके बारे में लिखा है। इस बुक का नाम है the Commonwealth of cricket. अब इसके बाद दोस्तों यहाँ पर दो बुक्स हैं, एक का नाम है संवाद उपनिषद और दूसरी है अक्षर यात्रा। इन दोनों पुस्तकों का विमोचन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किया है और इस बुक को लिखा किसने है तो इनका नाम है गुलाब कोठारी। गुलाब कोठारी, इनकी ये दोनों बुक हैं संवाद उपनिषद और अक्षर यात्रा। तो इसका विमोचन किया है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने, इसे आप याद रखिएगा। अब इसके बाद दोस्तों अगली और वेरी इंपॉर्टेंट बुक है, इसका नाम है आज़ादी। आज़ादी फ्रीडम फेसिज्म फिक्शन। तो ये जो बुक है इसको लिखा है अरुंधति रॉय ने। अरुंधति रॉय ये भारत की प्रसिद्ध लेखिका हैं, इनकी यह बुक है आज़ादी फ्रीडम फैसिज्म फिक्शन। तो याद रखिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट है। इसके बाद दोस्तों यहां पर next and most important book है a promised land. A promised land इसको लिखा है बराक ओबामा ने। बराक ओबामा जो कि संयुक्त राज्य अमेरिका के चौवालीसवें राष्ट्रपति रह चुके हैं, तो इनकी यह बुक है अ प्रॉमिस्ड लैंड, इसे आप याद रखिएगा। इसके बाद दोस्तों नेक्स्ट बुक है kitchens of gratitude. Kitchens of gratitude इसको लिखा विकास खन्ना ने। विकास खन्ना ये भारत के प्रसिद्ध शेफ, कुकबुक लेखक और फिल्म निर्माता हैं। तो इनकी यह बुक है किचन्स ऑफ ग्रेटिट्यूड। इसके बाद दोस्तों अगली बुक है voices of dissent. Voices of dissent दोस्तों ये जो बुक है इसको लिखा गया है नागरिकता कानून यानी कि सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट और राष्ट्रीय नागरिकता रजिस्टर यानी कि नेशनल पॉपुलेशन रजिस्टर, इसके खिलाफ भारत में जो हालिया विरोध हुए थे उस पर यह बुक लिखी गई है जिसका नाम है वॉइसेस ऑफ डिसेंट और इस बुक को लिखा है रोमिला थापर ने। रोमिला थापर इनकी यह बुक है वॉइसेस ऑफ डिसेंट।
इसके बाद दोस्तों अगली बुक है discovering the heritage of Assam. Discovering the heritage of Assam, इसको लिखा है पद्मपाणि बोरा ने। पद्मपाणि बोरा ने। और इनकी ये जो बुक है इसमें इन्होंने असम के जनजातियों के बारे में, उनके रहन सहन और मान्यताओं के बारे में इस बुक में इन्होंने लिखा है। तो इसका नाम है discovering the heritage of Assam, इसको लिखा है पद्मपाणि बोरा ने। अब इसके बाद दोस्तों यहां पर अगली बुक है देह वेचावा कारडी। देह वेचावा कारडी ये आत्मकथा है डॉक्टर बाला साहेब विखे पाटिल की। तो इस बुक को लिखा है बाला साहेब विखे पाटिल ने, जो कि एक महाराष्ट्र के राजनेता हैं, ये चौदहवीं लोकसभा के सदस्य भी रह चुके हैं। तो इनकी ये आत्मकथा है देह वेचावा कारणी और इसका विमोचन किया है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने। तो इसे आप याद रखिएगा। इसके बाद नेक्स्ट बुक है portraits of power. Portraits of power ये भी एक आत्मकथा है, यानी कि ऑटोबायोग्राफी। और यहां पर आप देख सकते हैं यह है एन के सिंह। एन के सिंह जो कि भारत के एक जाने माने अर्थशास्त्री और ये पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष भी हैं। तो इनकी ये आत्मकथा है portraits of power, very important है, याद रखिएगा, ये एन के सिंह की आत्मकथा है। अब इसके बाद दोस्तों यहां पर next and most important book है the battle of belongings. The battle of belongings इसको लिखा है शशि थरूर ने, भारत के प्रसिद्ध लेखक और राजनेता। इनकी ये बुक है the battle of belongings, very important है, आपको इसे याद रखना है। दोस्तों यहाँ पर आप शशि थरूर के कुछ अन्य बुक्स के बारे में देख सकते हैं जिसके संबंधित आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जैसे कि द पैराडॉक्सिकल प्राइम मिनिस्टर, इसके अलावा द ग्रेट इंडियन नॉवेल। इसके बाद यहाँ पर अगली बुक है India from midnight to the millennium and beyond. इसके अलावा यहाँ पर शशि थरूर की सबसे फेमस बुक है why I am a Hindu. इसके अलावा दो अन्य बुक्स हैं जिनमें से एक है इंडिया शास्त्र और दूसरी है an era of darkness the British empire in India. तो ये कुछ इंपॉर्टेंट बुक्स हैं, इन्हें आप याद रखिएगा। तो दोस्तों हमने सारे इंपॉर्टेंट बुक्स के बारे में डिस्कस कर लिया है। अब हम आगे क्वेश्चन आंसर देखने वाले हैं। तो I hope आप सभी रेडी हैं। हर एक क्वेश्चन को आप सभी को पहले खुद से ट्राई करना है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है shuttling to the top the story of PV Sindhu, यह पुस्तक किसने लिखी है? तो इसका सही उत्तर होगा option C V Krishnaswamy. V Krishnaswamy इन्होंने shuttling to the top the story of PV Sindhu इस बुक को लिखा है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहां पर आपको बताना है कि यह जो पुस्तक है hop on my adventures on boats trains and planes, यह पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो यहां पर सही उत्तर होगा ऑप्शन बी रस्किन बॉन्ड। तो यह रस्किन बॉन्ड की बुक है hop on my adventures on boats trains and planes. इसी के साथ मैंने आपको रस्किन बॉन्ड की एक और बुक बताया था अ सॉन्ग ऑफ इंडिया, तो आप इसे भी याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है legend of Suheldev the king who saved India, यह पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है?
तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर होगा ऑप्शन बी यानी कि अमीश त्रिपाठी। अमीश त्रिपाठी ने इस बुक को लिखा है legend of Suheldev the king who saved India. चलिए अगला क्वेश्चन है दोस्तों, future of higher education nine mega trends, यह पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है, इसके लेखक कौन है? इसका करेक्ट आंसर होगा option D V Pattabhiram. V Pattabhiram इन्होंने इस बुक को लिखा है future of higher education nine mega trends और इस पुस्तक का विमोचन किया भारत के उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू जी ने। चलिए अगला क्वेश्चन है, यहां पर आपको बताना है कि भारतीय रिजर्व बैंक के किस पूर्व गवर्नर ने एक बुक लिखी है जिसका नाम है overdraft saving the Indian saver. तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर होगा option D Urjit Patel. RBI के 24वें गवर्नर उर्जित पटेल, इन्होंने इस बुक को लिखा है overdraft saving the Indian saver. अगला क्वेश्चन है a song of India, a song of India यह पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है, यानी कि इसके लेखक कौन है? तो I hope आप सभी ने इस क्वेश्चन का आंसर गेस कर लिया होगा। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी यानी कि रस्किन बॉन्ड। तो ये रस्किन बॉन्ड की बुक है अ सॉन्ग ऑफ इंडिया। चलिए अब अगला क्वेश्चन है द पेंडेमिक सेंचुरी, इस पुस्तक के लेखक कौन है? तो यहां पर सही उत्तर होगा ऑप्शन सी यानी कि मार्क होनिंग्सबॉम। मार्क होनिंग्सबॉम इन्होंने इस बुक को लिखा है द पेंडेमिक सेंचुरी। चलिए अब अगला क्वेश्चन है दोस्तों, बर्न्ट शुगर यह एक उपन्यास है, इसकी लेखिका कौन है? तो यहां पर सही उत्तर होगा ऑप्शन ए अवनी दोषी। अवनी दोषी यह दुबई में रहने वाली भारतीय मूल की लेखिका हैं, इन्होंने इस बुक को लिखा है बर्न्ट शुगर और इनकी यह जो बुक है इस साल इसको बुकर प्राइज के नॉमिनेशन लिस्ट में शामिल किया गया है। चलिए अब इसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है अमेजिंग अयोध्या, इस पुस्तक को किसने लिखा है जिसे नवंबर 2020 में रिलीज किया जाएगा, यानी कि अभी इसे रिलीज नहीं किया गया है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी यानी कि नीना राय। नीना राय की यह बुक है अमेजिंग अयोध्या। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कनेक्टिंग कम्युनिकेटिंग चेंजिंग नामक पुस्तक इसमें किसके कार्यों का वर्णन है? तो दोस्तों आपको याद होगा हमने आपको बताया है कि ये जो बुक है कनेक्टिंग कम्युनिकेटिंग चेंजिंग, इसको लिखा भारत के उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू जी ने। इनका तीन साल का कार्यकाल पूरा हुआ है, तो इन्होंने अपने तीन साल के कार्यकाल में जो प्रमुख कार्य हैं उसका वर्णन किया है। तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर होगा ऑप्शन डी। चलिए इसके बाद यहां पर दोस्तों अगला क्वेश्चन है our only home a climate appeal to the world, यह पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है?
इसका उत्तर होगा दोस्तों option B Dalai Lama. Dalai Lama जो कि तिब्बत के धर्मगुरु हैं, इन्होंने क्लाइमेट चेंज पर इस बुक को लिखा है our only home a climate appeal to the world. इसको लिखा है दलाई लामा ने। चलिए अब अगला क्वेश्चन है the India way, the India way strategies for an uncertain world, यह पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है, यानी कि इसके लेखक कौन हैं? तो यहां पर सही उत्तर होगा दोस्तों ऑप्शन बी एस जयशंकर, जो कि भारत के विदेश मंत्री हैं। तो इन्होंने इस बुक को लिखा है the India way strategies for an uncertain world. तो यहां पर आप देख सकते हैं। चलिए अब अगला क्वेश्चन है, हाल ही में लॉन्च की गई पुस्तक पोर्ट्रेट्स ऑफ पावर यह निम्न में से किसकी आत्मकथा है, यानी कि ऑटोबायोग्राफी। तो दोस्तों ये वेरी इंपॉर्टेंट बुक है जो कि एक आत्मकथा है और ये आत्मकथा है एन के सिंह की। भारत के अर्थशास्त्री और पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष एन के सिंह, इनकी ये आत्मकथा है पोर्ट्रेट्स ऑफ पावर। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में लॉन्च की गई पुस्तक द कॉमनवेल्थ ऑफ क्रिकेट, इस पुस्तक के लेखक कौन हैं? The Commonwealth of cricket. तो दोस्तों इस बुक को लिखा है भारत के प्रसिद्ध इतिहासकार, पत्रकार और लेखक रामचंद्र गुहा ने। तो यह पुस्तक रामचंद्र गुहा के द्वारा लिखी गई है जिसका नाम है द कॉमनवेल्थ ऑफ क्रिकेट। चलिए क्वेश्चन नंबर 15 है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने संवाद उपनिषद और अक्षर यात्रा इन दोनों बुक्स का विमोचन किया है। आपको बताना है इन पुस्तकों के लेखक कौन हैं। तो ये बुक लिखी गई है गुलाब कोठारी के द्वारा। सही उत्तर होगा ऑप्शन सी, गुलाब कोठारी ने इन दोनों बुक्स को लिखा है संवाद उपनिषद और अक्षर यात्रा, और इन दोनों बुक्स का विमोचन किया है पीएम नरेंद्र मोदी जी ने। बीते 13 October 2020 को पीएम नरेंद्र मोदी जी ने देह वेचावा कारणी, देह वेचावा कारणी नामक पुस्तक का विमोचन किया है। यह किसकी आत्मकथा है, यानी कि ऑटोबायोग्राफी। तो दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं यह बुक है और ये जो बुक है ये आत्मकथा है बाला साहेब विखे पाटिल की, जो कि महाराष्ट्र से एक राजनेता हैं। तो इनकी ये आत्मकथा है देह वेचावा कारणी। 13 October 2020 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने इसका विमोचन किया है। चलिए अब अगला क्वेश्चन है, हाल ही में लॉन्च की गई पुस्तक आज़ादी फ्रीडम फैसिज्म फिक्शन, यह पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो ये वेरी इंपॉर्टेंट बुक है, इसको लिखा है अरुंधति रॉय ने। तो ये अरुंधति रॉय की बुक है जिसका नाम है आज़ादी फ्रीडम फैसिज्म फिक्शन, तो इसे आप याद रखिएगा। चलिए अब, अब आगे बढ़ते हैं। अ प्रॉमिस्ड लैंड, यह पुस्तक जिसे 17 नवंबर को लॉन्च किया जाएगा, इसके लेखक कौन हैं? तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट बुक है, इसको लिखा है संयुक्त राज्य अमेरिका के 44वें राष्ट्रपति बराक ओबामा ने। तो ये बराक ओबामा की बुक है अ प्रॉमिस्ड लैंड, तो इसे याद रखिएगा, इसको 17 नवंबर 2020 को लॉन्च किया जाएगा।
One arranged murder, one arranged murder इस पुस्तक के लेखक कौन है? तो दोस्तों इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन सी चेतन भगत। भारत के सुप्रसिद्ध लेखक चेतन भगत, इनकी यह बुक है वन अरेंज्ड मर्डर। अब इसके बाद दोस्तों यहां पर अगला क्वेश्चन है the battle of belongings. The battle of belonging यह पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है, यानी कि इसके लेखक कौन है? Again most important book the battle of belonging, इसको लिखा है शशि थरूर ने। भारत के सुप्रसिद्ध लेखक और राजनेता शशि थरूर, इनकी यह बुक है द बैटल ऑफ बिलोंगिंग, तो इसे भी आप याद रखिएगा। अब दोस्तों यहां पर आप सभी के लिए वीडियो के लास्ट में दो क्वेश्चंस हैं, इनके आंसर आप सभी को नीचे कमेंट सेक्शन में बताने हैं। तो पहला क्वेश्चन है, हाल ही में लॉन्च की गई पुस्तक आज़ादी फ्रीडम फेसिज्म फिक्शन, यह पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो यह है आपके लिए पहला क्वेश्चन। इसके बाद यह रहा आपके लिए दूसरा क्वेश्चन, इसमें आपको बताना है one arranged murder, one arranged murder यह पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है, यानी कि इसके लेखक कौन है? तो दोस्तों यहां पर मैंने आपसे दो क्वेश्चन पूछे हैं, इनके राइट आंसर आप सभी नीचे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। और हाँ दोस्तों, अगर आप सबको ये वीडियो पसंद आया है इसे लाइक करें और इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें। आप जहां भी शेयर कर सकते हैं जरूर शेयर करें। बाकी अगर आपका कोई सवाल है या फिर आपका कोई सुझाव है आप उसे नीचे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। और हाँ, अगर आपने YT STUDY को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जरूर सब्सक्राइब करें और उसके बाद बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारी कोई वीडियो आए उसकी लेटेस्ट नोटिफिकेशन आप सभी को सबसे पहले मिले। तो फ्रेंड्स मिलते हैं Next video में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।